बहुत भैंकर हवा चल रही है आंधी आ रही आंधी कहां जा रही हो गोमल आंधी में और यह देखिए छोटा सैतान आ रहा है आंधी चल रही है कि पूरे घर में बस धूली धूल हो गई और दो दिन पहले भी आंधी आई थी और यह गाउं का एरिया है तो यहां पर लाइट भी चली आती है अब सायद साम तक की आए यह पड़सो आए मतल सुबा क्योंकि लाइट के ना बहुत दिकत पेड़ रहते तो अगर तारवार में गिर जाते हैं तो फिर यह लाइट जो है बहुत मुस्किल हो जाती बनना और यहां रेमार हो रही है यह देखें गर के सामने रेमाड हो रही है तो यहां पहे तंबूल बनाया जा रहा है तान रहें कि जिसमें कि हावा न लगए यह मेरे पपीता का पेड़ और केला का पेड़ और यह नीम, नीम के हाल, यह देखों कितना मस्त लग रहा है, देखें, यह देखों मोल भी भगा जा रहा है, सब दुकान में ही डेला डार की बैठेंगे, अभी तो बढ़ी हा मौसम था, अब बतल ही अचानक सी कैसे खराब हो हुए, और यह मेरी भैस, बैठी है, मतलब खड़ी है, सोच रही बैठने के लिए, और यह कोमर लेके आ रही है कुछ, आ जाओ, आ जाओ, हमको भी चाहिए, हमको भी चाहिए, आप सब्सक्राइब, आई होप यहारा गई वेल, तो कल हम व्लोग कांचिनिव कर रहे थे, पर और उसके बाद ना, हमारे इदर गाओं में, तो यहां पर लाइट वाइट चली जाती है, इसके लाइट चली गई थी, और फिर बहुत ज़्यादा, मेरे घर का जो आंगन है, वो भी खुला हुआ है, पूरा, तो यहां घर के अंदर भी बहुत सारा कुड हो गया था, और तो अभी सुबह, सुबह बच चुके है, और शुबह करेला बना रही है, करेला बना रेकाई, जो मसाला है, वो ममी ने बना लिया था, उसका पेस्ट, और चावल चाहिए, पेस्ट के अर आभी इसको भर रहेंगे करेले को देखिए और आज चूली बनेंगे और आज यह जो करेला है ममें बनाएंगे चूली में तो आप लोको साइद आवाज आ रहोगी कि रमाड हो रही है तो मेरे घर के मैं बड़े पापा किदर ही हो रही है तो अभी जब मैं उधर जाओंगी तो आप लोग को श्रीराम भगवान के दर्सन भी करवा दूंगी और वैसे तो खाना ही बन रहा है सुबह सुबह लेकिन मौसम आज कल ठीक नहीं चल रहे है अभी दो दिन पहले भी आंधी आई थी तो लाइट चले गई थी कल भी आंधी है लेकिन आए लाइता है मौसम आज भी खराब है ज्यादा अच्छा नहीं है यह देखिए बादल साइट सौन में आ रहा होंगे आप लोग को साफ नहीं है मौसम काम हो रहे हैं बाहर के भाईया करने में इच्छो होते हैं भाईया है ओए हेलो है सुनते हैं नहीं ते बीजी हैं काम में वालत का है मैं आपको दिखाती हूं आपको दिखाती हूं वन तो यह मेरा सर्वत बन गया है तो इसमें हमने चीनी घुल है रखाता हाथ लिखे बेल का सर्वत रेडी हो चुका है पनको फिर्श्ट फटनदा रंदा तो आभी इसको पियंगे तो आई होब आप लोग को इप सबस्क्काइब नहीं का रखा है त। बिलीज कर देजी है और बाइक को भी टेस्ट कर दीबेगा थैंक्स पमजिए